दिनेश कार्तिक ने दे दिया बड़ा बयान, कहा rishabh pant है बहुत महान। नमस्कार, मैं हूं Abhishek Tyagi. इस वक्त rishabh pant की बड़ी चर्चा है, तारीफ हो रही है, उनके शतक की तारीफ हो रही है, उनके कमबैक की तारीफ हो रही है, उनके इंटेंट की तारीफ हो रही है, उनके अप्रोच की तारीफ हो रही है, उनके बल्लेबाजी के माइंडसेट की तारीफ हो रही है और कहा जा रहा है कि वास्तव में पंत जैसा कोई नहीं है। जिस अंदाज में rishabh pant ने बल्लेबाजी की है बांग्लादेश के खिलाफ, जिस तरीके से rishabh pant ने टेस्ट में वापसी की है, नजर आ गया कि वही पंत वापस आ गया है। उसी तरह की बल्लेबाजी, उसी तरीके का शॉट सिलेक्शन, उसी तरीके का अग्रेसिव माइंडसेट, उसी तरीके से चौके छक्के लगाना, मतलब साफ था कि पुराना पंत अब मैदान पर वापस आ चुका है। यह साफ तौर पर पता चल गया जिस अंदाज में rishabh pant खेले, जिस तरीके से rishabh pant ने मैच को फिनिश किया, जिस तरीके से rishabh pant ने बांग्लादेश के गेंदबाजों पर अटैक किया, इससे साफ पता चल गया कि rishabh pant बेशक चोट के बाद वापस आए हों, उनके अंदर का वो जुनून, उनके अंदर का वो खेल खत्म नहीं हुआ है। अब rishabh pant को लेकर, क्योंकि rishabh pant के शतक के बाद धोनी से तुलना होने लगी है, तुलना इसलिए होने लगी है क्योंकि rishabh pant ने धोनी की शतकों में बराबरी कर ली है। छह शतक rishabh pant test में पूरे कर चुके हैं, महेंद्र सिंह धोनी के भी छह शतक थे। ऐसे में जब rishabh pant की धोनी से तुलना हुई तो दिनेश कार्तिक ने, क्योंकि वो भी विकेट कीपर बल्लेबाज हैं, दिनेश कार्तिक ने rishabh pant को लेकर एक बहुत बड़ी बात कही है। rishabh pant को लेकर दिनेश कार्तिक ने क्या कहा, एक बार सुन लीजिए, क्योंकि ये बयान जो है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है और कई लिहाज से बड़ा जरूरी है। दिनेश कार्तिक ने कहा कि यह कहना अस्वीकार्य है कि उन्होंने सिर्फ चौंतीस टेस्ट खेले और भारत के महान विकेट कीपर है। वक्त लेते हैं, वो नतीजे पर नहीं पहुंचते हैं, लेकिन जाहिर तौर पर वो भारत के महान विकेट कीपर के रूप में खत्म करेंगे। यह दिनेश कार्तिक का बड़ा बयान है कि rishabh pant जो है वो वक्त लेते हैं, नतीजे पर जाने की कोशिश करते हैं। उम्मीद है कि वो भारत के एक महान विकेट कीपर के तौर पर अपना करियर खत्म करेंगे। यह दिनेश कार्तिक का कहना है rishabh pant को लेकर। अभी केवल चौंतीस टेस्ट मैच rishabh pant खेले हैं, सोचिएगा अभी तो बहुत लंबा करियर rishabh pant का बचा है। केवल चौंतीस टेस्ट मैच में अगर rishabh pant महेंद्र सिंह धोनी की बराबरी कर लेते हैं शतक के मामले में, या फिर यूं कहें सबसे ज्यादा शतक लगाने वाले विकेट कीपर बल्लेबाज बन जाते हैं, आ, क्योंकि दोनों के छह छह हो चुके हैं, तो ये आ, कयास लगाए जा रहे हैं, उम्मीद भी की जा रही है कि जब rishabh pant का टेस्ट करियर खत्म होगा तो जाहिर तौर पर rishabh pant सबसे बड़े विकेट कीपर के तौर पर सामने आ सकते हैं। वैसे अगर सबसे ज्यादा शतक लगाने वाले बल्लेबाज की बात करें विकेट कीपर के तौर पर ऑल ओवर वर्ल्ड, तो सत्रह शतक एडम गिलक्रिस्ट के नाम है। आ, उम्मीद करेंगे कि rishabh pant वहां तक पहुंच जाएं, क्योंकि अभी ग्यारह शतकों की जरूरत है और जिस अंदाज में rishabh pant खेल रहे हैं, जिस तरीके से टेस्ट क्रिकेट में उनका बल्ला चलता है, तो ये ज्यादा बड़ी बात नहीं है कि वो एडम गिलक्रिस्ट का रिकॉर्ड तोड़ दें, आ, क्योंकि एडम गिलक्रिस्ट वैसे भी ओपन करते थे, उनको ज्यादा चांस भी मिलते थे, ऋषभ पंत थोड़ा सा नीचे खेलते हैं चार नंबर पर, तो अगर ऋषभ पंत बेहतर परफॉर्मेंस करें तो टेस्ट क्रिकेट में वो एडम गिलक्रिस्ट का रिकॉर्ड तोड़कर दुनिया के सबसे ज्यादा टेस्ट शतक लगाने वाले विकेट कीपर बन जाएंगे। तो आपका ऋषभ पंत को लेकर इस खबर पर क्या कहना है? दिनेश कार्तिक के बयान को आप किस तरीके से देखते हैं और क्या आपको लगता है कि ऋषभ पंत दुनिया में सबसे ज्यादा टेस्ट शतक लगाने वाले विकेट कीपर बनेंगे? कमेंट करके बताइएगा। और धोनी और ऋषभ पंत की अगर तुलना करें शुरुआती इनिशियल स्टेज पर जिस वक्त ऋषभ पंत खड़े हैं, आप किसे बेहतर समझते हैं ये भी बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा क्योंकि अपडेट मिलते रहेंगे। Thank you very much.